यह आवाज है एक शहीद फौजी की मेरे जवान दोस्तों मेरे शहीद होने के बाद जब तुम मुझे मेरे गाउं लेकर जाओगे तो यह बताओगे क्या मेरी मां का सामना करता हुगे मेरा दिल यह बता रहा है वो खड़ी होगी घर के चौकर पे उसे पता होगा उसका बेटा आ रहा है अधर की दैलीज में पहुचते ही मुझे कंदे से उताव देना और मेरी मां के निकट चांकी पूछना उनके आसों और सीनी से लिपच्छना ना कहरा जाते जाते उसके बेटे ने कई दिलों में इंकिलाब की खाहुनाओं का फीच पोला है खुश हो जब मां आज तेरा पेरा पहरी बार वक्त पे सोया Anti-Terrism Day is observed every year on May 21, the death anniversary of former Prime Minister Rajiv Gandhi This day he was killed by the Litti terrorist in Tamil Nadu The Anti-Terrorist is observed to spread the message of peace and humanity Humanity is diversity is India's greatest strength 29 जवानों को शर्षत नमन जो बीजपुर नसलनी हमले में 3 एपरल को शहीद हो गए है जैहिन ।